कह रहे हैं आपका एक हाथ है, उस हाथ से आप अपने ही हाथ को मार नहीं सकते। जैसे कोई भी इंसान दुनिया में अपना गला घोट करके सुसाइड नहीं कर सकता, मालूम है आपको क्यों?
क्यों?
बताइए क्यों?
कि उसकी बॉडी एक वक्त पे रोक देगी।
जैसे ही आपने गला मारा, सुसाइड करने की कोशिश की, थोड़ा सा सांस रुकी, हाथ छूट गया।
रिफ्लेक्स
हाथ को तो जान चाहिए ना दबाने के लिए। जैसे ही आपने गला दबाया, ऑक्सीजन रुका, आपका हाथ छूटा, फिर बच गए।
लेकिन जब रस्सी लगा देता तो फिर
तो फिर वो तो कोई और चीज़ है, हाथ नहीं बांध रही है।
रस्सी में नहीं होता।
ऐसे ही जब आप अपने थॉट से अपने थॉट का गला घोंट रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम कहते हैं Choiceless awareness. इससे पहले कि आपके मन में ये बात आए कि अरे बहुत मुश्किल है अवेयर होना, बट हो जाएंगे, कभी न कभी तो अवेयर हो जाएंगे, ऐसा आप सोचें। इससे पहले आप अपने आप को ये बताइए कि मेरी अगर मौत होती है तो मुझे अवेयर उस मोमेंट पर तो रहना ही होगा, क्योंकि अगर अवेयर नहीं है तो आप चले जाएंगे अनअवेयरनेस की गड्ढे में, एक बहुत बड़ा कुआं है, और फिर से आप सफरिंग की दुनिया में वापस आएंगे। लेकिन अगर आप मौत के समय अवेयर रहना चाहते हैं तो आपको अवेयर होने की माइक्रो मोमेंट्स इकट्ठे करने होंगे। माइक्रो मोमेंट्स, जो अवेयरनेस है ना, जब हम Choiceless awareness जैसी बातें Krishnamurti से सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि एक ऐसा स्टेट आएगा जैसे मैं एकदम, मेरे आसपास में सब अंधेरा है, ठंड है, सब खराबी है, और मेरे अंदर में और मेरे आसपास के सर्कल में एक परफेक्ट स्टेट है, मुझे कोई टच नहीं कर सकता। Choiceless awareness ऐसा लगता है जैसे कि मेरे mind में एक, एक रे निकल रही है और मुझे बचा रही है, कंटिन्यूअस 24 घंटे। लेकिन ये एक हमारी इमेजिनेशन है। जैसे बचपन में मुझे याद है जब हॉरर फिल्म देखते थे तो फिल्म के एंड में दिखाते थे कि किसी ने क्रॉस का माला पहन लिया या भगवान का कोई मूर्ति उर्ति पहन ली तो भूत वहाँ नहीं पहुँच पाते थे। तो मैं भी जा कर के अपना किसी मंदिर में जाता था, सबसे पहले भगवान की मूर्ति का माला खरीद लेता था, और फिर कभी-कभी वो टूट जाता था तो अंगूठी में होते थे भगवान शंकर, तो फिर टेंशन नहीं होती थी। ये एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग फिल्मों से आई थी कि जो भी भूत प्रेत थे वो सब जब हीरो हीरोइन मंदिर के पास पहुंच जाते थे, बस उसके बाद कुछ नहीं होता था उनको।
एक फिल्म थी 1921, उसमें हनुमान चालीसा गाता तो भूत खत्म हो जाता है।
नाइनटीन ट्वेंटी
<laughs> तो ऐसे ही हम लोगों को भी लगता है कि Choiceless awareness अगर मेरे अंदर आ गई एक बार वो चीज़ हो गई, जैसे पापा मम्मी बोलते थे टेंथ हो गया तो टेंशन ख़त्म, ट्वेल्थ हो गया या बॉयफ्रेंड के साथ शादी हो गई तो प्रॉब्लम ख़त्म।
लाइफ सेट है। लाइफ सेट है फिर।
ऐसा नहीं होता। हर रोज़ की लाइफ एक एक मोमेंट की है। इस मोमेंट को जब आप जीत लेंगे तब अगला नया मोमेंट आएगा, उसको फिर से आपको जीतना होगा, और फिर नया मोमेंट आएगा, फिर से जीतना होगा। मोमेंट मोमेंट लाइफ चलती है। इसलिए आपको जो अवेयर रहना है वो भी मोमेंट मोमेंट अवेयर रहना है। मैं अभी उस रूम में गया था तो एक बच्ची वहाँ लेटी हुई थी चादर ओढ़ करके और अपने फ्रेंड से बात कर रही थी। मुझे गुस्सा आने लगा कि अरे क्लास चलने वाली है और तुम यहाँ बैठ के टाइम पास कर रही हो। तो वो एक मोमेंट था मेरे लिए अवेयर होने का। अगर मैं अवेयर नहीं होता तो मेरा mind बोलता इस लड़की को तो मैं पढ़ाऊंगा ही नहीं, इसको बिल्कुल वैल्यू नहीं है मेरी क्लास की। अभी पिछले हफ्ते ही हुआ था एक बार, उस समय मैं पकड़ नहीं पाया था, ज़रूरी कॉल आ गया था उसका। देखिए अभी भी मैंने क्लास के पहले पाँच मिनट पहले क्या कहा था शीश को, ज़रूरी कॉल आ गया होगा, ये मैंने ताना मारा था। वो ताना मैंने इसलिए मारा क्योंकि उस मोमेंट पे मैंने अपने ताने को ऑब्जर्व नहीं किया। अगर वो ऑब्जर्व हो जाता तो वो ड्रॉप हो जाता। तो Choiceless awareness एक एक मोमेंट का खेल है, एक एक मोमेंट का। हम्म लेकिन आज Krishnamurti बना बोल रहे हैं, sirs the problem is this, कि अगर आप Choiceless awareness नहीं है आपके अंदर में तो क्यों नहीं है, the problem is this, ये है प्रॉब्लम। आज हम लोग क्लास के पहले, इसके पहले वाली क्लास में बोल रहे थे कि कोई भी किताब पढ़ने से पहले, किसी की भी बात सुनने के पहले आपके मन में जो समरी बनती है, इमोशनल समरी और Thoughts की समरी, उसको साइड रखो। Krishnamurti वही कह रहे हैं, is it possible for the mind to free itself from the mechanistic accumulation called knowledge. हम जो कुछ भी पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, वो सब एक मैकेनिस्टिक एक्यूमुलेशन ऑफ नॉलेज है। जैसे रात को सोते हैं या जब सर्दी हो जाती है तो नाक भर जाती है, कचरा भर जाता है, गले में खराश होती है तो यहाँ बलगम जमा हो जाता है। ऐसा ही कुछ बलगम टाइप का हमारे दिमाग में जमा हो जाता है जब हम कुछ पढ़ते हैं, कुछ सुनते हैं, कुछ देखते हैं। वो है मैकेनिस्टिक मशीन। जानबूझ के Krishnamurti मशीनिक मैकेनिस्टिक बोल रहे हैं because जो डिवाइन फ्रैगमेंट के Thoughts होते हैं वो मैकेनिस्टिक नहीं होते, वो होते हैं इंट्यूटिव, वो होते हैं डायरेक्ट परसेप्टिव, जिसमें आप देख सकते हैं, जो भी है उसको जान सकते हैं। तो Krishnamurti पूछ रहे हैं क्या ये पॉसिबल है कि एक mind फ्री हो सकता है मैकेनिस्टिक एक्यूमुलेशन ऑफ नॉलेज से, of called knowledge, and can one find that out through the process of thinking. अच्छा, हमारे mind में जो नॉलेज इकट्ठा होता है, कचरा, नॉलेज वाला कचरा, वो थॉट के फॉर्म में होता है। और Krishnamurti बोल रहे हैं, और क्या अगर आप खाली सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो, तो क्या उससे आपका जो दिमागी कचरा है, मैकेनिस्टिक एक्यूमुलेशन, वो खाली हो सकता है? Do you understand? ये ऐसे ही है जैसे कि मैं आप, आपसे कहूँ, क्या घर में बैठे बैठे किचन में ना जा कर के खाना बन सकता है? इसलिए बोल रहे हैं डू यू अंडरस्टैंड? समझ में आ रहा है? तुम सोच सोच के अपने अंदर में जो कचरा इकट्ठा हो रहा है, तुम सोच रहे हो मैं खाली कर दूंगा। वो बोल रहे हैं कि एक सेकंड के लिए क्या तुम अपने mind को साइलेंट होकर के ऑब्जर्व कर सकते हो एक सेकंड के लिए? You and I realise that we are conditioned. अभी ये मुझे लगता नहीं कि सबको पता है, बट Krishnamurti को पता है कि हम कंडीशनड हैं। कैसे पता है कि हम कंडीशनड हैं?
हमारे एक्शंस एकदम वो होते हैं मैकेनिकल टाइप।
हम्म। कल वैभव के मुंह से निकला था पूजा दीदी के लिए, आप चुप रहिए। अब ये अपने आप में वैभव नहीं बोलेंगे, अब ये बहुत पुराने वैभव बोलते थे जब पाँच साल पहले वाले छोटे बच्चे थे। जब किसी को जानना है तो उसको भी आप सुन करके आप जान सकते हैं, लेकिन ये जो निकला था वो एंगर से निकला था ना, लेकिन उस समय नहीं पता चला। हमारे अंदर जो कंडीशनिंग है, श्रीश को अभी आजकल दुख हो रहा है कि मैं शीशे में देखता हूँ तो मैं मोटा हूँ। ये एक कंडीशनिंग है, ये पूरी सोसाइटी का आज, आज ये हो गई कंडीशनिंग कि जो मोटा आदमी है वो खूबसूरत नहीं है। लेकिन यही चीज़ आज से तीस चालीस साल पहले मोटे लोग बड़े स्मार्ट माने जाते थे। कोई भी हीरो, अमिताभ बच्चन हो या संजीव कुमार हो या जितेंद्र हो या कोई भी हीरो, आप उसको परफेक्ट सिक्स पैक्स में नहीं देखते, उसकी एक्टिंग देखा जाता था कि कितना अच्छे से आपको हंसा सकता है। अमिताभ बच्चन अपने आप ज़माने के सुपरस्टार अभी तक हैं, उनको बिग बी बोला जाता है। शाहरुख खान के भी कोई है नहीं सिक्स पैक, लेकिन
नहीं उसके तो उसके तो है।
है।
वो तो अब तो भैया, अब तो मजबूत, उसके क्या बॉडी में सिक्स पैक हैं शाहरुख खान को।
शाहरुख हाँ।
इस समय सबसे हेल्दी एक्टर है अक्षय
अक्षय।
अक्षय कुमार।
कुमार, और उसके भी सिक्स पैक नहीं है, वो अच्छी स्ट्रांग है वो।
शाहरुख खान ने पेट बढ़ा लिए बुढ़ापा।
शाहरुख खान जैसे लोग बेचारे मजबूरी में अपने पेट में बना बना के लगाते हैं सिक्स पैक, वो कोई सिक्स पैक है नहीं उसके पास, इतना सिगरेट पीता है वो।
हाँ ऐसे। हाँ
करेक्ट। इवन अभी मैं जिन जिन डायरेक्टर लोग को, राइटर लोग को पढ़ता हूँ, बहुत मोटे हैं। नोलन कौन सा पतला है, उसकी तोंद निकली हुई है।
हाँ, लेकिन सोसाइटी में एक बहुत स्ट्रांग कंडीशनिंग, बहुत स्ट्रांग बायस है कि मोटा आदमी मतलब बदसूरत।
हाँ।
और ऐसे ही बहुत स्ट्रांग बायस है, ये तो आप सब जानते हैं कि गोरा, गोरी शक्ल मतलब स्मार्ट। इसके अलावा अब तो ये एआई का भी बायस हो गया है कि किस चीज़ को आप खूबसूरत बोलेंगे वो भी बहुत स्ट्रांग बायस है। आप देखिए किसी, किसी हीरो को या किसी हीरोइन को देखिए, आपका mind तुरंत बोलेगा अरे यार ये बहुत सुंदर है।
हम्म।
जब शादी होकर के बहुएं घर पे आती हैं तो जितने भी औरतें देखने आती हैं मुँह दिखाई करने के लिए बोलते हैं अरे उसकी बहू फलाने की बहू बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। और आपको भी जब आपके बारे में कोई बोलेगा तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। अच्छा इसलिए लगेगा बिकॉज mind क्या है, कंडीशनड है। आपकी जो तारीफ होती है और उस तारीफ को आप इमोशनली रिस्पॉन्ड करते हैं बिकॉज वो कंडीशनिंग है।
कंडीशनिंग मतलब फिल्टर लगा रखा है ना कि।
हाँ, कंडीशनिंग मतलब बायस। Krishnamurti कह रहे हैं you and I realise that we are conditioned. If you say as some people do that conditioning is inevitable, then there is no problem. You are a slave and that is the end of it. अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट है। वो आपको Krishnamurti, अ, क्या बोल रहे हैं, वो आपसे आपको धक्का मार रहे हैं कोने में। बोलते हैं अगर आपको ये लगता है कि भाई हम सब कंडीशनड हैं और इसका कुछ नहीं कर सकते, देयर इज़ नो प्रॉब्लम, तो ठीक है। जैसे अगर गरिमा कहती है, आप कहते हैं, आशीष कहते हैं कि बड़े पापा हम काम धाम नहीं कर सकते, ये बहुत मुश्किल चीज़ है, चाहे rimpy स्कैन में चाहे Deep Knowledge में, हम नहीं कर सकते, तो बात ही ख़त्म हो गई। लेकिन अभी हम पढ़ रहे थे उसमें हिडन टैलेंट में कि जो बेचारे फेलियर लोग थे उन सब ने मिलकर के एक स्कैफोल्डिंग बनाया और एक बहुत मुश्किल एग्ज़ाम पास किया। तो वो इसीलिए किया क्योंकि उनको ये भरोसा था कि हम उस ख़राब कंडीशन में से निकल सकते हैं। तो Krishnamurti बोल रहे हैं सबसे पहले ये डिसाइड करो क्या तुम इसमें से निकल सकते हो। अगर तुम्हें लगता है नहीं निकल सकते तो बात ही ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये बात ख़त्म नहीं कर रहे हैं। यू आर अ स्लेव, अगर ऐसी बात है तो आप एक नौकर हैं। जैसे गरिमा ने कल कहा ना कि मैं बहुत इमोशनली ड्रेन्ड हो जाती हूँ इसलिए मैं ऑफिस में नहीं जा पाती हूँ, तो ये एक तरह से हम ये बोल रहे हैं अपने आप से कि हम स्लेव हैं, हम अपने इमोशंस के स्लेव हैं। अगर ऐसा है then that is the end of it. तब आपको आगे न इस बुक को पढ़ना है न इस टाइप की बातें कभी सुननी है। जाइए और स्लेव बन के रहिए।
But if you begin to ask yourself whether it is at it is at all possible to break down this limitation, this conditioning, then there is a problem. So you will have to inquire into the whole process of thinking, will you not? बोलते हैं, शुरू कैसे किया था? The problem is, आपके पास एक प्रॉब्लम है। नॉर्मली लोग क्या बोलेंगे, भैया मुझे माफ़ करो, ये सब चीज़ें मुझे समझ में नहीं आती। और 90% लोग बोलते हैं, मेरे बहुत से अच्छे ZENOGA के स्टूडेंट्स बोलते हैं कि Krishnamurti हमको समझ में नहीं आते, बात ही खत्म हो गई। Krishnamurti की जो प्रैक्टिस थी ना, वो सीधे मेंटल लेवल पे थी। वो कोई भक्ति वक्ति नहीं करते थे किसी की भी, किसी को अपना गुरु नहीं मानते थे। पूरे फाउंडेशन में जितने भी Krishnamurti फाउंडेशन से कहीं पर एक मंदिर नहीं है, क्योंकि वो बोलते थे कोई भगवान है ही नहीं, जो भी है वो आपके अंदर में ही है, आपकी सफरिंग अंदर से ख़त्म हो सकती है। तो अगर आपको लगता है कि आप कंडीशनड हैं और कुछ नहीं कर सकते, तो बात ख़त्म है, जाओ। इसलिए बहुत पूरी दुनिया में 7 अरब में से मेरे ख्याल से 70 लाख भी लोग ऐसे नहीं होंगे जो Krishnamurti को अच्छे से पढ़ करके उसको फॉलो कर सकते होंगे, बिकॉज लोग ये मानते हैं भैया हमको आपकी बात समझ में नहीं आती, और अगर समझ में आती भी है तो जो आप कह रहे हो हम प्रैक्टिस नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको समझ में आती है तब आपके लिए एक प्रॉब्लम है। तब आपने एक ऐसा ही है जैसे कि एक गरीब आदमी है जिसको अब समझ में आ गया कि मैं गरीबी में से निकल सकता हूँ, तो उसके लिए प्रॉब्लम क्या है? गरीबी में से निकलना। अब वो करे क्या? सबसे पहला काम क्या करे? अभी हम लोग के कोर्सेज चलते हैं, बेसिक एडवांस कोर्स है, उसकी हमने हेफ्टी फीस रखी है। अभी कुछ दिन पहले हमने बहुत सस्ती फीस रखी थी कुछ कोर्सेज की, अब इसकी बढ़ा दी फीस। कितना फीस रखें? अगर आपको ये चाहिए कि आपका वेबसाइट बहुत अच्छे से चले, रेवेन्यू भी अच्छे से आए, लोग सीखें भी और ढेर सारे लोग सीखें, तो एक प्रॉब्लम है ना ये। अगर आपको लगता है कि इस टाइप के काम धाम में ऑनलाइन में कोर्सेज कुछ कुछ नहीं हो सकता, फ़ायदा नहीं, तब तो छोड़िए, तब कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं इसमें पोटेंशियल है और इसकी ग्रोथ कर सकते हैं, तब आपको चीज़ें सोचनी पड़ेगी। Then there is a problem, then there is a problem. So you will have to inquire into the whole process of thinking, will you not? और तब आपको अपने mind में चलने वाले Thoughts, जैसे श्रीश के मन में थॉट चल रहा है कि मैं मोटा हूँ, मैं मोटा हूँ, कब तक मोटा रहूँगा, क्या करूँगा, ये जो प्रोसेस ऑफ थिंकिंग है उसको आपको इंक्वायर करना पड़ेगा। अरे ये कैसे चलती है? मेरे लिए one of the most freeing thing, one of the most empowering thing थी ये डिस्कवर करना कि हमारा Thoughts रिफ्लेक्सिव Thoughts है। मैं बहुत खुश हो गया था उस दिन। रिफ्लेक्सिव Thoughts मतलब अगर मेरे मन में एक थॉट आया कि ये आदमी ख़राब है, ये आदमी चोर है, इसके ऊपर भरोसा नहीं कर सकता, ये तीन थॉट आए, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ये तीनों थॉट मेरे लिए जब मुझे पता चला कि ये रिफ्लेक्सिव थॉट है, रिफ्लेक्सिव थॉट मतलब
तुरंत।
तुरंत आता है और बिना सोचे समझे आता है। मैं कैसे डिसाइड कर सकता हूँ कोई आदमी चोर है? पहले मेरे पास प्रूफ होना चाहिए ना। अगर मैं किसी से डरता हूँ तो मेरे पास प्रूफ होना चाहिए ना। अगर मुझे लगता है कि मैं बदसूरत हूँ, लोग मुझे प्यार नहीं करते, तो मुझे उसका प्रूफ चाहिए ना। और अगर मैं प्रूफ खोजूँ तो क्या पता मुझे मिले, बहुत से लोग मुझे पसंद करते हैं, मैं खुद ही अपने आप को पसंद करता हूँ, तो वो बात खत्म हो गई। इसका मतलब जो मेरे मन में थॉट आई थी कि मैं ख़राब हूँ, मैं बदसूरत हूँ, मुझे कोई प्यार नहीं करता, ये सब एक मैकेनिस्टिक थॉट था, एक अनइंटेलिजेंट थॉट था, एक इमोशनल थॉट था। जब हम अपने Thoughts के मूवमेंट को देखेंगे और पूछेंगे अच्छा ये थॉट चल रहा है, मैं मोटा हूँ, अभी अगर नहीं देखते हैं तो लगेगा हाँ यार मोटा तो हूँ, देखो शीशे में देखो मैं तो मोटा। लेकिन जब आप उस थॉट को देखते हैं और बोलते हैं अच्छा ठीक है मैं मोटा हूँ, लेकिन मोटा होने में दिक्कत क्या है, क्या प्रॉब्लम, क्यों लोग उसको मोटे को ख़राब बोलते हैं, तब अचानक से आप उस थिंकिंग को देखेंगे ये कहाँ से कहाँ से आ रहा है, किसने बोला ये चीज़, और जिसने भी बोला भी वो किस स्टेट में था, वो खुश था, दुखी था। क्योंकि देखिए बहुत से आजकल कॉमेडी शो आते हैं, एक है भारती मोटी है, कपिल शर्मा शो में एक और लड़का आता है जो थोड़ा सा मोटा सा है, उसके ऊपर लोग मोटापे के लेकर के खूब जोक्स क्रैक करते हैं और ये लोग हंसते हैं, उसमें लाखों रुपए कमा रहे हैं लोग, करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, अपने ही मोटापे से ये लोग बहुत पैसे कमा रहे हैं, उनको हर्ट भी नहीं हो रहा है।
कपिल शर्मा शो।
इसका मतलब ये है कि ये जो थॉट मुझे हर्ट कर रहा है ये कहीं ना कहीं कुछ आ, कुछ गड़बड़ी है इस थॉट में, फैक्ट में नहीं, मेरे मोटे होने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब वो मोटेपन का थॉट मेरे दिमाग में चलता है तब कुछ गड़बड़ है। इसलिए कह रहे हैं then you will have to inquire into the whole process of thinking, will you not? ये पूरे पूरे प्रोसेस ऑफ थिंकिंग में आप इंक्वायर करोगे, नहीं करोगे? If you are merely, if you merely say I must be aware of my conditioning, I must think about it, analyze it in order to understand and destroy it, then you are exercising force. ये बहुत कॉमन मिस्टेक है। कह रहे हैं अगर मान लो आपने मेरी बात सुनी और आपको मालूम पड़ गया कि हाँ यार Thoughts को देखना है, देखना है, थॉट को देखने से क्या होगा, वो चले जाएंगे। तब फिर थॉट आया, दुखी हैं, फिर तब तक से याद आया अरे Krishnamurti ने कहा था थॉट को देखो तो चले जाएंगे, लेकिन अभी तो है, अभी तो नहीं जा रहा है, अभी रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, देखेंगे कभी ना कभी। लेकिन आप देखेंगे नहीं, खाली बोलेंगे देखेंगे। जब थॉट आएगा परेशान हो जाएंगे, दुखी भी हो जाएंगे, बीमार भी हो जाएंगे और बोलेंगे हाँ Krishnamurti ने बोला था देखोगे तो चला जाएगा थॉट। ये भी बोलोगे, वो भी एक तरह का मैकेनिस्टिक थॉट ही हो जाएगा।
अगर आप खाली ये कहते हो I must be aware of my conditioning, कि मुझे तो अवेयर होना चाहिए अपनी कंडीशनिंग के लिए, I must think about it, मुझे अपनी कंडीशनिंग के बारे में सोचना होगा, मुझे उसको एनालाइज करना होगा, तभी जाकर के डिस्ट्रॉय कर पाऊंगा, then you are exercising force. तब आप अपने थॉट के ऊपर एक फोर्स लगा रहे हो। कह रहे हैं आपका एक हाथ है, उस हाथ से आप अपने ही हाथ को मार नहीं सकते। जैसे कोई भी इंसान दुनिया में अपना गला घोट करके सुसाइड नहीं कर सकता, मालूम है आपको क्यों?
क्यों?
बताइए क्यों?
कि उसकी बॉडी एक वक्त पे रोक देगी।
जैसे ही आपने गला मारा, सुसाइड करने की कोशिश की, थोड़ा सा सांस रुकी, हाथ छूट गया।
रिफ्लेक्स
हाथ को तो जान चाहिए ना दबाने के लिए। जैसे ही आपने गला दबाया, ऑक्सीजन रुका, आपका हाथ छूटा, फिर बच गए।
लेकिन जब रस्सी लगा रहे थे तो फिर
तो फिर वो तो कोई और चीज़ है, हाथ नहीं बांध रही है।
बस में नहीं होता।
ऐसे ही जब आप अपने थॉट से अपने थॉट का गला घोंट रहे हैं, ये जो थॉट आ रहा है कि नहीं नहीं मैं अपने थॉट को ऑब्जर्व करूंगा, ये आ रहा है आपकी कंडीशनिंग से।
हम्म,
कौन सी कंडीशनिंग? ये बिलीफ है, इमोशन की बिलीफ, इंटेलिजेंस की नहीं, कि मैं ख़राब हूँ। वो वहीं से आ रहा है, पीछे से शोर आ रही है, और फिर आप उसी शोर को दबाना चाहते हैं। जो जो दबाना चाहता है वो भी एक थॉट ही है, वो भी उसी कंडीशनिंग से आ रहा है। तो वही शोर में से एक और शोर आ रहा है, तो ये शोर उस शोर को ख़त्म कैसे कर देगा, कर देगा? वही कह रहे हैं कि it is still the result of your background. Background समझते हैं? जैसे मान लीजिए आपको गुस्सा आ रहा है, जैसे वैभव को गुस्सा आ रहा है, गरिमा को गुस्सा आ रहा है। ये चीज़ गरिमा मम्मी ने परसों प्रेडिक्ट किया था। बोल रही थी जब आप गुजिया बना रही थी, मम्मी बोलती देखना ये गुजिया जैसे ही कम होगा लड़ाई होगी। ये उन्होंने मुझे प्रेडिक्ट कर दिया था। इसमें बहुत स्ट्रांग बायस था, कौन सा हाउस मनी इफेक्ट था इसमें। जो आपका अपना गाढ़ा मेहनत का पैसा होता है उसको आप वैल्यू करते हो। जो गुस्सा है वो बैकग्राउंड से आ रहा है। बैकग्राउंड मतलब जो पास्ट में हुआ है मेरे साथ। जैसे आपका गुस्सा बहुत से लोगों के लिए, मम्मी जी के लिए है, या जो भी इंसान आपको दबाने की कोशिश करता है, वो गुस्सा आपका बचपन का है, आपका बैकग्राउंड का। आपने अपनी मम्मी को देखा है मरते हुए, वो इकट्ठा है। अच्छा मान लीजिए आपकी मम्मी जिंदा होती, जैसे मेरी मम्मी जिंदा है, वो तो नहीं मरी, तो भी क्या वो गुस्सा कम हो जाता? मम्मी तो है। लेकिन जो हम ढेर सारा एक्सपीरियंस करते हैं, वो ढेर सारा एक्सपीरियंस क्या हो जाता है? बैकग्राउंड में बनता है, इकट्ठा होता है। जब हम कहते हैं ना I hate this man because this man did this thing to me, वो हम एक एक बैकग्राउंड को बाहर निकाल रहे हैं बस। जैसे पेट में बासी खाना है और डकार आ रही है, हमने कोई प्याज खा लिया तो प्याज की डकार आ रही है, तो ऐसे ही आपके पास्ट का ढेर सारा एक्सपीरियंस, ढेर सारा नॉलेज, ढेर सारा जो भी आपने जिया है वो सब निकल रहा है in the form of conditioning, in the form of thoughts. But सवाल ये है, the problem is, can we be free of our conditioning? मेरे हिसाब से हाँ, but not free for ever. We can be free every moment. जब कल मम्मी ने बोला जल्दी आओ यहाँ पर, बच्चों को समझाओ, तो मुझे लगा मैं जाकर बैठता हूँ, बच्चों को बुलाता हूँ, बच्चों के साथ हंसता हूँ, उनके साथ बैठता हूँ, तो धीमे धीमे वो जो एक टेंशन का माहौल था वो हल्का हुआ। We can be free but only moment to moment. तब धीमे धीमे कंडीशनिंग ढीली पड़ती है। नहीं तो यही Thoughts, ये जो हमारा बैकग्राउंड है, ये जो हमारा एक्यूमुलेटेड नॉलेज है, मैकेनिस्टिक नॉलेज है, ये बना देता है हमारी पर्सनालिटी, हमारा एक Krishnamurti इसको बोलते हैं सेल्फ। मुझे कैसे तूने ये बोला, तेरी हिम्मत कैसे हुई, मेरे को ही बोल रही है, मैं तेरी सीनियर हूं और मैं इतना शरीफ हूं। तब आपको चोट लगती है, बैकग्राउंड की वजह से चोट लगती है। जिसका बैकग्राउंड नहीं है या जो बैकग्राउंड के साथ आइडेंटिफाई नहीं करता, वो ट्रांसपेरेंट है, वो फ्री है। The problem is, तो क्या आपकी लाइफ में प्रॉब्लम है? देखिएगा, do you want this problem, are you waiting for this problem? क्या बोलते थे तुम? Do you want it,
You asking for it?
you are asking for this problem और नो? कल और पढ़ते हैं।